So hi everyone, welcome to our YouTube channel. तो ये हमारा थर्ड पार्ट होने वाला है chart reading सीरीज़ का। अगर दोस्तों आपने फर्स्ट एंड सेकंड पार्ट नहीं देखा है तो वो आपको आई बटन पे मिल जाएगा, वहाँ से आपको देख लेना। अगर फर्स्ट टाइम आप ये पार्ट देख रहे हो तो आज दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं मार्केट के मोमेंटम को, यानी मार्केट के चार्ट को कैसे एनालाइज करना है, यानी प्राइस को कैसे समझना है। मैं बार बार कहता हूँ अल्टीमेटली प्राइस ही भगवान है, स्टॉक मार्केट के अंदर प्राइस ही भगवान है। बट अगर आप फॉरेक्स trading करते हो, आप कमोडिटी trading करते हो, या फिर आप किसी भी प्लेटफॉर्म पर ट्रेड करते हो, तो आपको कैंडलस्टिक समझना मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कैंडलस्टिक्स एंड प्राइस। यानी अगर आप मार्केट के प्राइस को समझोगे तो आप काफ़ी अच्छे ट्रेड मार्केट के अंदर कर पाओगे। यानी कल की ही अगर हम बात करें तो कल सिर्फ ओनली ऑन एक ट्रेड मार्केट के अंदर बना था, वो भी पुट साइड। अगर हम प्राइस को देखें, यानी कॉल साइड भी बना था बट वहाँ पे इतनी अच्छी कंफर्मेशन नहीं थी, बट एक पुट साइड ट्रेड बना था जहाँ पे काफ़ी अच्छी कंफर्मेशन थी। हम डिस्कस करेंगे आगे वीडियो में, बट उससे पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ आज की वीडियो में हम स्विंग डिस्कस करेंगे, यानी मार्केट के अंदर बाइंग स्विंग कैसे आता है, सेलिंग स्विंग कैसे आता है। फॉर एग्जाम्पल ये देखो, ये मार्केट के अंदर सेलिंग स्विंग आया एंड मार्केट के अंदर फिर बाइंग स्विंग, सेलिंग एंड फिर थोड़ा साइडवेज हुआ एंड आफ्टर that एक सेलिंग स्विंग मार्केट के अंदर आया है। एक ये वाला पॉइंट एक ऐसा है ऑलमोस्ट 18,650, ये एज ए सपोर्ट एक्ट कर रहा है मार्केट के अंदर। अल्टीमेटली प्राइस हमें बता रहा है कि ये लेवल एक सपोर्ट की तरह काम कर रहा है मार्केट के अंदर। तो आज हम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस समझेंगे, स्विंग समझेंगे एंड कैसे हमें वॉल्यूम की हेल्प से मार्केट के अंदर सपोर्ट फाइंड आउट करने हैं। अल्टीमेटली प्राइस आपको हर चीज़ बताने वाला है कि प्राइस यानी अभी मार्केट कितने पे चला है, 18,668 पे। तो यहाँ पे 668 पे मार्केट चला। अगर 650 से नीचे नेक्स्ट डे ओपन होता है, मतलब मंडे को गैप डाउन ओपन होता है या फिर गैप ओपन होता है, अगर ये लेवल ब्रेक करने की कोशिश करेगा तो अल्टीमेटली यहाँ पे कौन एक्टिवेट होंगे, सेलर्स एक्टिवेट होंगे, जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था। अगर आपने नहीं देखा है दोस्तों लास्ट वीडियो तो वो जरूर देख लेना। बट दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ, ये आपके लिए, आप ये सोचो कि आपके लिए एक वार्निंग टाइप है। देखो मुझे इंस्टा पे बहुत से भाई लोगों के ऐसे मतलब मैसेज आ रहे हैं कि भाई हमने किसी की कॉल ली थी, मतलब किसी ने हमें एडवाइस किया कि कोई कॉल ले लो, फॉर एग्जाम्पल कॉल ले लो, पुट ले लो, और उन्होंने क्या किया, वो ट्रेड ले भी लिया, कोई ट्रेड ले भी लिया। देखो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, मैं आपको समझाना चाहता हूँ। किसी दूसरे की एडवाइस पे एक तो आपने कॉल पुट लिया, फिर आपने प्रॉपर एसएल नहीं, नहीं लगाया, अपनी कंफर्मेशन नहीं लगाई, और फिर आप कह रहे हो कि भाई हमारा लॉस हो गया। अब देखो यार, कोई बंदा है, कोई भी एबीसी बंदा है, राइट, कोई एबीसी पर्टिकुलर इंसान है कोई, वो आपको कॉल दे रहा है, आप दूसरे की एनालिसिस पे कैसे आप बिलीव करोगे? आप खुद की एनालिसिस करो, आप खुद का रिस्क मैनेजमेंट देखो कि यार ये मेरे लिए सही भी है कि एक भाई ने साठ हज़ार रुपये का ट्रेड लगाया, साठ हज़ार में से उसका पचास हज़ार लॉस हो गया एंड रिमेनिंग उसका दस हज़ार रुपीज़ बचा है। वो क्यों हुआ? वो दूसरे की एडवाइस पे।
तो मैं आपको सिर्फ एक रिकमेंडेशन करना चाहता हूँ, आप दूसरे की एडवाइस पे मत आओ। अगर आप लेना भी चाहते हो एडवाइस दूसरे की, फॉर एग्जांपल आपने ले भी लिया, आपको एक अच्छा ट्रेड मिल रहा है, ये 10 में से सिर्फ 2 बार आपके साथ ऐसा होगा कि जब आप प्रॉफिट होगा, 8 बार आपका लॉस होने वाला है। अगर दूसरे की आप उस पर चलोगे, देखो प्रॉफिट हो भी गया तो छोटा प्रॉफिट होगा, बट लॉस तो बड़ा हो रहा है ना आपका, तो अल्टीमेटली आपका लॉस होने वाला है। ऐसा मत करो यार, किसी दूसरे के एडवाइस पे मत करो। आप वीडियोस देखो, यूट्यूब पे इतनी अच्छी वीडियोस आपको मिलते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाया जाता है, हमारे चैनल पे भी आप देख सकते हैं, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट लर्निंग दी जाती है। अगर आप लर्निंग के हिसाब से अर्निंग करना शुरू करोगे तो आप डेफिनेटली प्रॉफिट कमाओगे। एक हमारे भाई लोग ऐसे, हमारे सब्सक्राइबर ऐसे हैं जो जिन्होंने 4 दिन के अंदर 4 लाख प्लस अर्न करे, सिर्फ आप हमारी वीडियो देख कर कंफर्मेशन के हिसाब से। तो आपको दोस्तों मैं चीज़ कहना चाहता हूँ कि आपको कभी भी किसी की एडवाइस पे नहीं आना है, आपको अपना देखना है दोस्तों। यार देखो, अपना रिस्क देखना है आपको, ये नहीं है कि आपने किसी की एडवाइस आए और आपने जितने आपके पास हैं आपने सारा लगा दिए, ऐसा नहीं करना है। आपको अपने पैसे को डिवाइड करना है। आगे हम आने वाली रिस्क एंड मनी मैनेजमेंट की वीडियो में डिस्कस करेंगे, बट आज तो हम सिर्फ चार्ट के बारे में डिस्कस करना चाहते हैं। सिर्फ मेरा ये बात बोलने का मकसद ये था आपको कभी भी किसी की एडवाइस पे मत आओ। कोई आपको बोल रहा है कि तो भाई कॉल ले लो, कोई आपको बोल रहा है कि पुट ले लो, मत लो यार, विदाउट आप अपनी कंफर्मेशन मत लो। इससे आपकी trading psychology भी खराब होगी, आपकी trading भी खराब होगी, आपके पैसे का भी लॉस होगा। यार आपकी हार्ड एंड मनी है, अपने पैसे को आप अपने सिस्टम के हिसाब से यूज करना सीखो, ठीक है गाइज। तो हम मनी मैनेजमेंट में ये चीज़ जानेंगे। बट ये मेरे पास इंस्टा पे भाई 5 लोगों के ऐसे मैसेज आ रहे थे कि भाई हमारा लॉस हो गया, किसी ने कॉल दिया था, हमने कॉल ले लिया। देखो कोई भी बंदा उसने कॉल दिया, उन्होंने लगा दिया और उनका लॉस हो गया, और उनको ना तो ऐसा पता था कि कितना हमें स्टॉप लॉस लगाना है, बस दूसरे की आई पे लगाया, दूसरे ने कह दिया और हमने कर दिया, और भैया हमारा बीच में लॉस हो गया, बचा है 10,000, 10,000 से कैसे कवर करें। अब कवर करने के चक्कर में वो 10 के 10 भी उड़ाने वाले हो। तो इसलिए भाई मैं आपसे हाथ जोड़ के बोलता हूँ, किसी दूसरे की एडवाइस से मत आओ, अपने आप की एनालिसिस करो एंड फिर आप प्रॉफिटेबल बनने वाले हो। अगर आप लॉस भी कर रहे हो तो आप अपने हिसाब से रिस्क मनी मैनेजमेंट के हिसाब से लॉस करो, कम से कम आप ये तो सीखोगे कि यार मैंने लॉस किया क्यों किया, प्रॉफिट किया क्यों किया। देखो बिजनेस है, बिजनेस में लॉस एंड प्रॉफिट दोनों होता है, लॉस भी होगा प्रॉफिट भी होगा, बट अल्टीमेटली प्रॉफिट होना चाहिए at the end of month या फिर वीक। हमारी एक स्टोरी देखो आप जाकर के, तो वहां पे वन डे रेड भी लगा था, बट वो रेड इतना ज्यादा ना हो कि वो 3 दिन का प्रॉफिट भी खा जाए, समझ रहे हो ना। तो इसलिए रिस्क मनी मैनेजमेंट बहुत जरूरी है, हम डिस्कस करेंगे आने वाली वीडियोस में। सो नाउ देखो दोस्तों, आज हम जानेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल, देखो 3 टाइप का मार्केट होता है, bullish, right, bearish and third होता है दोस्तों साइडवेज। जो मैक्सिमम लॉस ऑप्शन बायर का होता है दोस्तों इस जगह पे होता है, जब मार्केट ऐसे ऐसे एक रेंज के अंदर मार्केट चला होता है, ठीक है।
एक रेंज के अंदर जब मार्केट चला होता है तब ऑप्शन बायर का लॉस होता है। बियरिश मार्केट कैसा होगा दोस्तों, ऐसे मार्केट जाएगा। जब बियरिश मार्केट चला है तो मार्केट में यहाँ पे पीई साइड आपका ऑप्शन बायर का प्रॉफिट होता है, यानी कॉल साइड जब मार्केट चला है तो यहाँ पे सीई साइड आपका प्रॉफिट होता है, राइट। अल्टीमेटली आपको ये चीज़ क्लियर है कि तीन टाइप का मार्केट होता है, bullish, bearish and sideways. So now आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों, वो हम डिस्कस करने वाले हैं स्विंग trading. तो यहाँ पे देखो, आपको स्विंग trading का मतलब है कि मार्केट के स्विंग को समझ करके आप ऑप्शन बाइंग में आप प्रॉफिट कमा पाओ। यानी देखो, अगर हम फर्स्ट वाले की डिस्कस करें, बुलिश की हम अभी बात करेंगे दोस्तों, यानी बुलिश मार्केट की हम बात करेंगे। तो bullish market, so now market for example यहाँ पे ओपन होता है, मार्केट अप जाता है। सो now guys, मुझे आप एक चीज़ क्लियर आउट करो, यहाँ पे मार्केट के डायरेक्ट अप साइड में जाएगा नहीं ना, तो यहाँ पे मार्केट सेलिंग स्विंग आएगा एंड फिर अप जाएगा, फिर सेलिंग आएगा, फिर अप जाएगा। सो नाउ इतनी चीज़ आपको क्लियर है कि मार्केट कभी वन डायरेक्शन मूव नहीं करता, उसमें बाइंग स्विंग भी आएगा एंड यहाँ से यहाँ तक का सेलिंग स्विंग भी आएगा, फिर अगेन एक छोटा सा सेलिंग स्विंग कह लो या फिर प्रॉफिट बुकिंग कह लो, तो वहाँ पे आएगा। बट यहाँ पे हमें इस चीज़ को समझ करके कैसे मार्केट को समझना है, तो यहाँ पे देखो फॉर एग्जाम्पल मोमेंटम आ रहा है, बाइंग मोमेंटम आ रहा है, बट ये वाला जो हाई है, समझना, ये वाला हाई ब्रेक नहीं होना चाहिए, ये वाला हाई ब्रेक नहीं होना चाहिए। स्विंग आए तो इससे नीचे नहीं जाना चाहिए, अगर इससे नीचे गया तो यहाँ पे सेलिंग स्विंग एक्टिवेट हो जाएगा, समझना, यहाँ पे सेलिंग स्विंग एक्टिवेट हो, यहाँ से मार्केट वापस जाना चाहिए। तो आप अपना कॉल साइड का ट्रेड दोस्तों होल्ड रखोगे, यानी सीई साइड का ट्रेड आप होल्ड रख सकते हो। यहाँ से हम बहुत डिटेल में जानेंगे दोस्तों। अब यहाँ पे ये चीज आपको क्लियर होगी कि आपको क्या देखना है, यहाँ पे मोमेंटम को समझना है। देखो ये प्रॉफिट बुकिंग तो आएगी मार्केट के अंदर, फिर उसके बाद और ऊपर जाएगा। अब देखो यहाँ से मार्केट यहाँ तक गया, उसको सांस लेने की जगह तो चाहिए ना थोड़ा सा, उसको यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट करेगा, डाउन आएगा, फिर आफ्टर that up जाएगा, फिर थोड़ा सा और डाउन आएगा, फिर अप जाएगा, फिर यहाँ पे अगर ये लेवल तोड़ता है, इसका जो हाई है, लास्ट का हाई है, वो तोड़ करके यहाँ से नीचे निकलता है, तो दोस्तों आप सेलिंग साइड यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगी। बट अगर ये कंटिन्यूसली बाइंग रहेगा तो यहाँ पे बाइंग रहने वाली है। अगेन अब बियरिश मार्केट का हाल जानते हैं, देखो जब मार्केट गिरता है तो मार्केट कभी भी ऐसे नहीं गिरता, तो कभी-कभी होता है कि मार्केट वन वे डायरेक्शन में गिर जाता है, कुछ बड़ी न्यूज़ आ जाए मार्केट के अंदर, बट ये रेयर केसेस में होता है। तो यहाँ पे देखो कभी भी उसका हाई नहीं टूटना चाहिए, राइट, उसका हाई कभी नहीं टूटना चाहिए, लास्ट स्विंग का हाई कभी नहीं टूटना चाहिए। अगर उसका हाई टूटेगा दोस्तों तो वहाँ पे अल्टीमेटली अगर यहाँ से ऐसे मार्केट जाता है और यहाँ से मार्केट मूव करता है, तो यहाँ पे अगर ये लेवल तोड़ता है तो यहाँ पे बाइंग एक्टिविटी शुरू हो जाएगी। तो समझना ये इतना आसान नहीं है जितना मैं आपको यहाँ पे बना के दिखा रहा हूँ, इतना आसान नहीं है। जब हमें चार्ट पे समझेंगे तो आपको बहुत मुश्किल होने वाली है। तो इसलिए दोस्तों समझने की कोशिश करनी है, यहाँ पे बियरिश मार्केट का हाल है, यानी स्विंग कैसे मार्केट के अंदर आता है, ये ये समझाने की मैं आपको कोशिश कर रहा हूँ। अब देखो फॉर एग्जाम्पल मार्केट साइडवेज आ जाता है, थर्ड टाइप का मार्केट होता है दोस्तों साइडवेज। तो आपको इस रेंज के अंदर कुछ नहीं करना है, समझना, इस रेंज के अंदर कुछ नहीं करना है। यहाँ पे ब्रेकआउट एंड फेक ब्रेकआउट नाम की भी चीज होती है। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट यहाँ पे आया, आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर आप यहाँ पे देखो कर सकते हैं तो छोटी सी स्कैल्पिंग आप कर सकते हैं, राइट। स्कैल्पिंग आप कर सकते हो इस रेंज के अंदर, यानी यहाँ पे बेचा, यहाँ पे आपको एग्जिट कर दिया। बट यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, गलती से अगर आपका एक ट्रेड में एसएल हिट हो जाता है दोस्तों, तो यहाँ पे कभी भी साइडवेज मार्केट के अंदर दोबारा एंट्री नहीं करनी है, क्योंकि पहले कॉल साइड का आपका एसएल खाया जाएगा, फिर पुट साइड का एसएल खाया जाएगा, फिर कॉल साइड का, फिर पुट साइड का, ऐसे ऐसे करके आप इस साइडवेज मार्केट के अंदर थीटा डीके की वजह से आप बहुत ज़्यादा लॉस करने वाले हो। तो यहाँ पे अल्टीमेटली आपको ये क्लियर होगा कि थीटा डीके क्या होता है दोस्तों। अगर नहीं जानते तो आई बटन पे वीडियो है, वो समझ लेना, क्योंकि ऑप्शन बायर का दुश्मन है थीटा डीके। अगर थीटा डीके नहीं समझा तो दोस्तों आप बहुत लॉस करोगे यहाँ पे, क्योंकि होल्ड कर लिया जिस भाई ने, देखो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे सौ रुपीज़ में कोई चीज़ खरीदा, मैं आपको क्लियर भी कर देता हूँ, क्योंकि दोस्तों हमारा कंफ्यूजन डालने का मतलब नहीं है, हम जो चीज़ कर, बोलते हैं वो क्लियर आउट करके पहले आपको क्लियर कर देते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपने कोई कॉल बाय किया, कॉल बाय किया, मार्केट यहाँ से नीचे भी नहीं जा रहा है, यही मार्केट घूम रहा है, राइट। तो यही मार्केट घूम रहा है तो आपको पता नहीं चलेगा जब तक यहाँ पे मार्केट जाना है, तो आपका ये प्रीमियम थीटा डीके की वजह से एट्टी रुपीज़ रह जाएगा। ना तो आपको कोई स्टॉप लॉस हिट हुआ, ना आपका यहाँ पे आपके अगेंस्ट मार्केट मूव किया, तो यहाँ पे ये थीटा डीके की वजह से होता है। सो नाउ अब चलेंगे हम चार्ट पे, जहाँ पे हम बाइंग एंड सेलिंग स्विंग समझेंगे दोस्तों, जहाँ पे हम एंट्री और एग्जिट, एग्जिट समझेंगे, कैसे आपको मार्केट के अंदर एंट्री लेना है, कैसे एग्जिट करना। सो नाउ गाइस चलिए समझते हैं फर्स्ट एग्जांपल जो हमारा बुलिश मार्केट का होने वाला है। अब दोस्तों मैंने आपको बताइए इतना आसान नहीं है कि आपने डायरेक्ट चार्ट पे समझ, लाइव मार्केट में सीखना और समझने में बहुत डिफरेंस होता है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपनी साइकोलॉजी पे काम करना होगा। देखो यहाँ पे मार्केट सपोर्ट भी लिया था, समझने की कोशिश करना है, एंड यहाँ से मार्केट बुलिश हुआ, बुलिश हुआ, थोड़ा रिटेस्ट किया, बट उसने ये वाला लो का ब्रेकआउट नहीं किया, ये वाला जो लो था, जो हाई था सॉरी, इसका ब्रेक नहीं किया, और यहाँ से अगेन बूम अपसाइड गया, यानी हायर हाइज मार्केट बनाता हुआ चला है। यहाँ से अगर आप कॉल होल्ड करते, यानी मार्केट में सीई होल्ड करते, तो आप उसको होल्ड रख सकते थे। कब तक? जब तक वो जो लास्ट स्विंग था उसका, उसका लो ब्रेक ना करे। फॉर एग्जाम्पल ये आया, यहाँ पे रिट्रेसमेंट किया, अगेन रिट्रेसमेंट किया, बट इसका लो ब्रेक नहीं किया, समझने की कोशिश करना, इसका लो ब्रेक नहीं किया, वहीं से वापस सपोर्ट बना करके ऊपर गया, राइट। तो यहाँ से यहाँ तक का टारगेट आपका ईजिली आप होल्ड कर पाते। और यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ और मैं सिखाना चाहता हूँ आपको, आप ई एम एस यानी मूविंग एवरेज की हेल्प से भी ट्रेड को होल्ड कर सकते हैं। यहाँ पे देखना अब आपको क्लियर आउट हो जाएगा जब आप चीज़ें समझोगे दोस्तों। ये बुलिश मार्केट में होगा, मैं ड्राइंग रिमूव करता हूँ, बुलिश मार्केट में ये ट्रेंड होगा। अब देखो यहाँ पे ईएमए के पास आया मार्केट, बट ईएमए से नीचे क्लोज नहीं किया। यहाँ पे ईएमए के पास है, ईएमए से नीचे क्लोज नहीं किया। यहाँ पे ईएमए के पास है, ईएमए से नीचे क्लोज नहीं किया।
तब तक आप इसको होल्ड रख सकते हैं जब तक ईएमए से नीचे यानी मूविंग एवरेज से नीचे क्लोज ना करे। यहाँ पे आपने कॉल बाय किया था, यहाँ पे आपने कॉल बाय किया था एंड यहाँ से आपने मार्केट के मूवमेंट को समझा। एंड यहाँ से देखो वॉल्यूम जो थी वो बाइंग वॉल्यूम ही थी, जिसे आप यहाँ पे वॉल्यूम चार्ट पे देख पा रहे हो नीचे बाइंग वॉल्यूम मार्केट के अंदर थी। एंड जैसे बाइंग वॉल्यूम इंक्रीज होता गया मार्केट मूव होता गया। तो यहाँ पे अल्टीमेटली एक रिजेक्शन पॉइंट है, मैं समझाऊंगा आपको यहाँ से रिजेक्शन लेने का मतलब क्या है मार्केट का। बट दोस्तों एक वीडियो में हर चीज़ सीखना बहुत इंपॉसिबल है, इसलिए मैं आपको कहना चाहता हूँ आप सिर्फ एक चीज़ को देख करके ट्रेड मत करो, एक चीज़ को देख करके ट्रेड मत करो, आपको ये भी देखना है सपोर्ट रेजिस्टेंस ब्रेकआउट कहाँ हो रहा है। यहाँ पे देखो लास्ट जो स्विंग हाई था हमारा, जो रेजिस्टेंस टाइप था, उसका ब्रेकआउट यहाँ पे हुआ है देखो, एंड उसके बाद अगेन मार्केट काफ़ी अच्छा अपसाइड में मूव किया। तो यहाँ पे बहुत चीज़ें देखना इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल आपको मार्केट के आपको मोमेंटम को समझना है। बुलिश मोमेंटम में क्या करना है आपको, आपको रिट्रेसमेंट का वेट करना है। अब यहाँ पे लॉस क्या है, एक लॉस होता है दोस्तों यहाँ पे, वो लॉस ये है कि फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पे बाय किया, यहाँ पे कॉल ऑप्शन आपने वन ट्वेंटी रुपीज़ में एक राउंड फिगर लेते हैं, वन ट्वेंटी रुपीज़ में आपने बाय किया, कोई प्रीमियम है वन ट्वेंटी रुपीज़, यहाँ पे आपने बाय किया, यहाँ से यहाँ तक का बढ़ करके वन फोर्टी या फिर वन फिफ्टी के आसपास हो गया। निफ्टी के अंदर की हम बात करें वन फोर्टी एंड वन फिफ्टी हो गया, तो यहाँ से यहाँ तक रिट्रेस लेकर के ये वन थर्टी रह जाएगा आपका। तो यहाँ पे फेयर आउट एक पोजिशन मार्केट के अंदर आती है ऑप्शन ट्रेडर के अंदर एंड इवन सबके अंदर एज ए बिगिनर जब होते हैं तो ये प्रॉब्लम आती है। तो वो लोग क्या कहते हैं कि यार भी तो यार 150 का प्रॉफिट दिखा रहा था, वन वन थर्टी रह गया, अब 130 प्रीमियम रह गया। तो यहाँ पे वो लोग क्या करते हैं, उस फियर के कारण मार्केट को यहाँ पे एग्जिट कर देते हैं। तो ये गलती आपको नहीं करनी है। देखो आपको प्रॉपर एसएल के हिसाब से रखना है, पर देखो अगर आपका टारगेट मीट हो रहा हो दोस्तों, आपका अगर टारगेट इतने में मीट हो रहा है कि आपका टारगेट अच्छा खासा है, आपको अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है, तो आप एग्जिट कर सकते हैं। अगर आपका वन रेशो टू या फिर वन रेशो थ्री या वन रेशो फोर के हिसाब से आपका टारगेट आ रहा हो तो आप इजीली एग्जिट कर सकते हैं। बट अगर बड़े मोमेंटम को कैप्चर करना चाहते हो, बड़ी रैली को कैप्चर करना चाहते हो, क्योंकि मुझसे ये डाउट पूछा गया था, तो वो कैसे करना है, तो यहाँ पे आपने कॉल बाय कर लिया चार्ट के हिसाब से, यहाँ पे रिट्रेसमेंट किया, देखो चार्ट में रिट्रेसमेंट किया, हायर लो मार्केट ने बनाया, तो हायर लो के बाद मार्केट ने हायर हाइज बनाया, यानी मार्केट हायर हाइज बनाता जा रहा है, यानी प्राइस है वो हाई हाई होता जा रहा है। तो यहाँ पे हम कॉल होल्ड करना सही रहेगा हमारे लिए। तो यहाँ पे अगेन हाई किया, तो यहाँ पे ये प्रीमियम दोस्तों 150 का ऑलमोस्ट 200 प्लस इजिली हो गया होगा। यहाँ पे देखो अगेन रिट्रेस किया, यहाँ पे 180 प्रीमियम रहा होगा। अब यहाँ पे बस आपको एक चीज़ क्लियर आउट करनी है, उसके बाद जो आपका एसएल आएगा दोस्तों यहाँ पे आ जाएगा, समझना जो आपने कॉल बाय यहाँ किया था उसका एसएल आपका यहाँ पे आ जाएगा। अगेन यहाँ पे गए, फिर यहाँ पे आपका एसएल आ जाएगा ये वाले मोमेंटम के लिए, और यहाँ पे आप अपना बुक कर सकते हो। क्यों बुक कर सकते हो, यहाँ पे एक राउंड फिगर भी है दोस्तों अठारह आठ सौ का, अठारह आठ सौ का एक राउंड राउंड फिगर है एंड एटीन एट फाइव का यानी एटीन एट फाइव जीरो का भी एक राउंड फिगर यहाँ पे है। ये एज ए रेजिस्टेंस काम करता है राउंड फिगर, ये तो साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस होता है दोस्तों। इसलिए आपको समझना है कि जो भी आपका साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस है उसके पास आपको थोड़ा अलर्ट हो जाना है। साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस की अगर हम बात करें, फॉर एग्जांपल अठारह हज़ार का लेवल है, लोगों को लगता है कि अठारह हज़ार का लेवल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस के तरीके से काम कर सकता है। उसी तरीके से अठारह आठ सौ का ये दोस्तों ये लेवल है, अब तक मार्केट ने अठारह आठ सौ के लेवल को ब्रेक अच्छे से नहीं किया है, करा है ब्रेक अठारह आठ सौ अट्ठासी यानी जो ऑल टाइम हाई है मार्केट का, वहाँ तक मार्केट अभी नहीं जा पा रहा है। मतलब बिल्कुल दो तीन पॉइंट पे जाता है और वापस बाउंस बैक कर जाता है। तो आपको चार्ट की हेल्प से दोस्तों ये चीज़ क्लियर आउट होगी कि मार्केट के अंदर मोमेंटम कैसे आते हैं। तो यहाँ पे राइट ये चीज़ आपको क्लियर होगी कि बाइंग मोमेंटम पे आपको क्या करना है, आपको ट्रेड होल्ड तब करना है अगर बाइंग मोमेंटम आए। समझना, ट्रेड होल्ड तब करना है अगर बाइंग मोमेंटम आए। एंड यहाँ पे देखो, जिसे कल के चार्ट की हम डिस्कशन करते हैं, तो यहाँ पे देखो, सो राइट यहाँ पे देखो सेलिंग स्विंग मार्केट के अंदर आया, सेलर्स थे मार्केट के अंदर। तो यहाँ पे आपको ये चीज़ नहीं करनी है। अगर मार्केट के अंदर सेलर्स हो, राइट सेलर्स आ रहे हो, तो यहाँ पे ये आपको होल्ड वाला नहीं करना है। तो यहाँ पे कॉल साइड एक ट्रेड बना था सुबह, राइट, जहाँ पे ये बुलिश एंगल्फिंग टाइप की कैंडल बनी है, ये वाली कैंडल। एंड यहाँ पे देखो एक डोजी टाइप की कैंडल बनी, यहाँ पे बॉटम पे आपको नहीं दिख रहा होगा, मैं इसको इरेज करता हूँ फिर आपको नजर आ जाएगा। यहाँ पे एक डोजी कैंडल बनी दोस्तों, यहाँ पे डोजी कैंडल के साथ मार्केट यहाँ पे बूम मार्केट उठा है एंड उसके बाद काफ़ी अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट भी हुआ है। ऑलमोस्ट बैंक निफ्टी के अंदर काफ़ी अच्छा मोमेंटम आया था इस दौरान, बैंक निफ्टी के अंदर काफ़ी अच्छा मोमेंटम आया था। तो आपको क्या दोस्तों देखना है, आपको स्विंग देखना है। ये सेलिंग स्विंग था, बाइंग स्विंग मार्केट के अंदर है। आफ्टर that एक चीज़ देखो, आफ्टर that market यहाँ पे साइडवेज रेंज के अंदर मार्केट चल गया था, साइडवेज रेंज के अंदर मार्केट चल गया था। ये हाइस था दोस्तों, यहाँ से मार्केट ने दोबारा रिजेक्शन लिया, जहाँ से एक पुट साइड की तरफ एक एंट्री प्लान की गई थी एंड पुट साइड की तरफ एक ट्रेड काफ़ी अच्छा वहाँ पे मिला। तो नाउ यहाँ पे आपको मैं पुट बिहेवियर यानी जो पुट साइड वाला बिहेवियर है उसको समझा देता हूँ कि आपको क्या चीज़ देखनी है पुट साइड में। देखो दोस्तों, जब भी मार्केट के अंदर मतलब बेयरिश मोमेंटम आता है तो एक पैनिक सिचुएशन आ जाती है लोगों के अंदर, यानी जितने भी इन्वेस्टर्स होते हैं मैक्सिमम ये सोचते हैं कि अब मार्केट यहाँ से गिर ना जाए, तो मार्केट काफ़ी तेज़ी से फॉल करता है जब भी यहाँ पे panic situation and panic selling market के अंदर आती है। तो कभी भी मार्केट देखो ऐसे ऐसे करके मार्केट कभी नहीं गिरता, कभी भी देखना आप जब भी मार्केट के झटके के साथ मार्केट गिरेगा तो काफ़ी अच्छा स्विंग मिलता है एक मार्केट के अंदर, काफ़ी अच्छे झटके के साथ प्रीमियम बढ़ते हैं। तो एक चीज़ देखना है, यहाँ से मार्केट गिरा एंड मार्केट कंटिन्यूसली फॉलिंग किया, यहाँ पे ऑलमोस्ट हमारी एक पीई साइड एंट्री प्लान की गई थी इस वाले ट्रेड में। तो यहाँ पे देखो यहाँ से यहाँ तक भी काफ़ी अच्छा ट्रेड मिल जाता, जिसने बुक करना वो कर सकते थे। बट यहाँ पे जो होल्ड करने वाली बात मुझे आई कि भाई होल्ड कैसे करें, तो उनके लिए देखो फर्स्ट ये यहाँ पे स्विंग आया, एक बाइंग स्विंग आप कह सकते हैं, यहाँ पे बाइंग स्विंग आने की कोशिश की गई, यहाँ पे एक रिजेक्शन बना, रिजेक्शन बना, यहाँ पे जैसे रिजेक्शन बना तो यहाँ से मार्केट रिजेक्ट किया गया, यहाँ से यहाँ तक मार्केट आया, उसके बाद थोड़ा साइडवेज हुआ, अगेन मार्केट रिटेस्ट किया, बट लास्ट वाले जो रिजेक्शन पॉइंट था उससे ऊपर मार्केट नहीं जा सका, यानी ये ट्रेड को आप होल्ड रख सकते हैं। तो यहाँ से अगेन यहाँ पे यहाँ तक का आपको टारगेट इजीली मिला। तो ऑलवेज आपको स्विंग को समझना है, स्विंग मार्केट के स्विंग को समझना है। अगर आप मार्केट के स्विंग को समझोगे तो अल्टीमेटली आप प्रॉफिट कमाने वाले हो। सो नाउ एक यहाँ पे डाउट आ रहा होगा अब आपको कि भैया यहाँ पे एक कैंडल ई एम एस ऊपर क्लोज किया, यहाँ पे देखो एक कैंडल ई एम एस ऊपर क्लोज किया, ये वाला कैंडल यहाँ पे भी क्लोज किया, बट एक चीज़ देखो यहाँ पे क्लोज किया साथ साथ रेड कैंडल भी तो बनी। यहाँ पे क्लोज करने के बाद कभी भी याद रखना पहले मार्केट के ट्रेंड को समझना है। मार्केट का ट्रेंड है बियरिश। अगर यहाँ से आप बुलिश ट्रेड लेने की सोचोगे तो सबसे पहले मार्केट सपोर्ट के आसपास होना चाहिए, सपोर्ट लेवल के आसपास होना चाहिए। एक फर्स्ट ग्रीन कैंडल बनी, उसके बाद सेकंड कैंडल भी ग्रीन बनना चाहिए, उसकी एंट्री पे हम एंट्री करेंगे। तो यहाँ पे तो ये रेड बनी, तो यहाँ पे तो हमारी एंट्री हो ही नहीं सकती। यहाँ पे एक चीज़ याद रखना, यहाँ पे रिजेक्शन बना, यानी ये अठारह आठ सौ का लेवल है, समझना ये अठारह आठ सौ का लेवल है। यहाँ पे देखो अठारह आठ सौ का लेवल है, यहाँ पे एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस बना एंड साइज जैसे ही ये रेजिस्टेंस बना वहाँ से मार्केट फॉल किया, अगेन एक अप जाने की कोशिश की, अगेन वहाँ से सेलर्स ने मार्केट को गिराया। अब अल्टीमेटली देखो सेलर क्या चाहेंगे कि मार्केट जैसे ही थोड़ा हाई प्राइस पे जाए तो हम वहाँ से मार्केट को गिराएं। जैसे वो हाई प्राइस से मार्केट को गिराएंगे तो उनको ज़्यादा वहाँ पे प्रॉफिट होने वाला है, क्योंकि सेलर्स को ज़्यादा प्रॉफिट तभी होता है अगर प्रीमियम थोड़ा बड़ा हो और वहाँ से वो प्रीमियम डाउन होगा तो उनको प्रॉफिट ज़्यादा होता है। तो अल्टीमेटली यहाँ पे ये स्विंग का मामला रहता है। अब जो मैक्सिमम लॉस दोस्तों होता है वो होता है साइडवेज मार्केट में। ऑप्शन बायर का लॉस होता है साइडवेज मार्केट के अंदर। साइडवेज मार्केट के अंदर जैसे ये साइडवेज मार्केट था, यहाँ पे ऑप्शन बायर को सिर्फ एक चीज़ करना होता है, सिर्फ एक चीज़, आपको पेशेंस के साथ बैठना होता है। ये देखो मार्केट एक रेंज के अंदर मार्केट यहाँ पे चला, बाइंग मोमेंटम आया पर अल्टीमेटली यहाँ पे एक पैटर्न भी बना, रेंज भी आई, हम आगे डिस्कस करेंगे देखो पैटर्न्स को। बट जैसे ही ये हाई इसको ब्रेक किया, इसकी जो ट्रेंड लाइन टाइप थी यहाँ पे ये ब्रेक किया, यहाँ से ब्रेक किया बुलिश मोमेंटम। तो ये मोमेंटम कब कैप्चर होगा दोस्तों, जब आप इस वाले मोमेंटम यहाँ, यहाँ पे जो ट्रेड है यहाँ पे बचोगे, यानी इस वाले जो साइडवेज मार्केट है इससे बचोगे, तभी तो जाकर के आप ये यहाँ पे कैप्चर कर पाओगे। अगर आपने अपना कैपिटल यहाँ पे ही खत्म कर दिया तो आप यहाँ पे क्या कर पाओगे। तो यानी साइडवेज मार्केट से ऑप्शन बायर को बचना है। देखो साइडवेज मार्केट में ना तो कोई आपकी प्रॉपर स्ट्रेटजी काम करती है, ना आपकी E M S moving average आपको प्रॉपर आइडेंटिफाई करती है। तो इसलिए मैं आपको कहता हूँ साइडवेज मार्केट में आपको सिर्फ क्या करना है, पेशेंस के साथ बैठना है। अगर करना भी है तो आपको लो कैपिटल के साथ बिल्कुल, अगर फॉर एग्जाम्पल आप सौ क्वान्टिटी ट्रेड करते हो तो आप इसको हाफ कर दो, यानी आप पचास क्वान्टिटी ट्रेड करो। अगर आप बैंक निफ्टी के अंदर एक लोट ट्रेड कर, दो लोट ट्रेड करते हो तो एक लोट पे आ जाओ, ठीक है, अगर आप एक लोट ट्रेड करते हो तो एक लोट पे आप अगर 10 पॉइंट का रिस्क लेते हो, आप 5 पॉइंट का रिस्क लो, मतलब अपने रिस्क को कम कर दो साइडवेज मार्केट के अंदर। तो यहाँ पे आप बाइंग करते, एक बाइंग साइड आप स्पाइक मिल जाती, सेलिंग साइड स्पाइक मिल जाती। तो इस तरीके से आप छोटे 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 टारगेट आप साइडवेज मार्केट के अंदर ले सकते हो। बट आपको कंफर्म कब होगा कि भैया आप ब्रेकआउट होने वाला है, सबसे बड़ा डाउट तो ये है ना। तो आपने देखो साइडवेज मार्केट की रेंज बना लेनी है, एक रेंज थी, जैसे ब्रेक किया रिटेस्ट करने दो, फर्स्ट ऑफ ऑल रिटेस्ट करने दो, विदाउट टेस्टिंग यहाँ पे ब्रेकआउट नहीं हुआ। अब यहाँ पे रिटेस्ट किया, किया भाई रिटेस्ट किया, देखो यहाँ पे देखो फर्स्ट कैंडल बनी, समझना फर्स्ट ये कैंडल ब्रेकआउट थी, इस वाली कैंडल ने कर दिया था ना, ब्रेकआउट करने के बाद ये वाली कैंडल रिटेस्टिंग कैंडल थी, यहाँ पे हमारी एंट्री होती है, उसके बाद boom call side profit. So now ये होती है Chart reading. आपको चार्ट एंड प्राइस को भगवान समझना है, अगर प्राइस को समझोगे तो ही आप यहाँ पे प्रॉफिटेबल बनने वाले हो। देखो अल्टीमेटली मैं आपको एक चीज़ बार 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 एक चीज़ कहता हूँ, आपको सिर्फ एक चीज़ को फॉलो अप नहीं करना है, कोई स्ट्रेटजी यूज़ करते हो तो उस पर अपनी खुद की भी एनालिसिस करनी है। अब देखो जब भी ई एम एज मूव करना शुरू करते हैं, फ्लैट ई एम एज होता है, ऐसे ऐसे फ्लैट ई एम ए चल रहा है, जब वो ट्रेंडी होना शुरू होगा, ट्रेंडी ई एम ए ट्रेंड होना शुरू होगा, तो मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं बाइंग वॉल्यूम आई है, कहीं ना कहीं बाइंग वॉल्यूम आई है, समझना बाइंग वॉल्यूम आई है, आई है ना बाइंग वॉल्यूम, सिखाने की जरूरत नहीं है। अगर आपने हमारी दो वीडियोस देखी होगी तो वॉल्यूम पे हमने काफ़ी अच्छा डिस्कशन किया है। यहाँ पे देखो बाइंग वॉल्यूम आई थी, यहाँ पे सेलर सेलर्स की वॉल्यूम थी ओनली, इसके बाद देखो बाइंग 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 बढ़ती बढ़ती गई बढ़ती गई, अल्टीमेटली कितना ऊपर मार्केट गया। और आपको चाहिए क्या यार, यहाँ पे मार्केट 18,760 से मार्केट अठारह हज़ार आठ सौ आठ सौ साठ तक गया, तो यानी 100 पॉइंट का मोमेंटम आपको मिल गया। निफ्टी के अंदर 100 पॉइंट का मोमेंटम बहुत बड़ी बात होती है। बैंक निफ्टी में यही मोमेंटम आपको 300 पॉइंट का मिला होगा, बट वहाँ पे थोड़ा रिस्क भी ज़्यादा रहता है। But as a new trader आपको निफ्टी के अंदर ट्रेड करना प्रेफर मैं करता हूँ, तो आप निफ्टी के अंदर ट्रेड करो, बैंक निफ्टी के अंदर भी आप ट्रेड कर सकते हो, नो डाउट। निफ्टी के अंदर काफ़ी अच्छे मोमेंटम आपको मिल जाते हैं। सो नाउ यार मैं सिखाना तो और भी कुछ चाहता था आपको, बट वीडियो बहुत बड़ी बन जाएगी। सो नेक्स्ट पार्ट में हम लेके आएंगे आपके लिए यहाँ पे दोस्तों रिस्क एंड मनी मैनेजमेंट के साथ आपको ट्रेड अपना कैसे प्लान करना है। सो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है नेक्स्ट। सो now guys आज की वीडियो में बस इतना ही, और जानेंगे देखो लेटेस्ट। सो now guys आज की वीडियो में इतना ही। तो उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। देखो अगर कोई भी आपका डाउट रहता तो बेझिझक आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, क्योंकि दोस्तों ऐसा होता है कि एक वीडियो में हर चीज़ क्लियर आउट करना बहुत मुश्किल होता है, तो इसलिए धीरे धीरे हम स्टेप बाय स्टेप आपको सिखाने की कोशिश करेंगे। एंड आपका भी अगर हमें सपोर्ट एंड प्यार मिलता रहा तो आपके लिए काफ़ी अच्छी चीज़ें इन फ्यूचर होने वाले हैं दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो को लाइक करेंगे एंड कमेंट करके जरूर बताना आपको वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों बाय, टेक केयर।